फ्रेंड्स, मैं रितेश कुमार, मेरा YouTube channel Dktechnicalgya में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे angan labharti app में otp को वेरीफाई कैसे करें। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दबा दे और घंटी का आइकन भी दबा दे, ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलते हैं angan labharti app में और वहां पे जाके आपको बताएंगे। सबसे पहले synchronise करें, इस पे आपको जब भी ऐप को आप लोग ओपन करें तो synchronise ज़रूर कर लें, ताकि जो भी नया डाटा फ्रेश होता है वो हमेशा डाटा सिंक होता रहेगा। उसके बाद नया बेनिफिशरी सूची लोड करें, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जो डाटा synchronise हमेशा होता रहेगा तो कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो हम चलते हैं otp कैसे सत्यापित करना है उस बारे में। तो मेरा डाटा खुल रहा है, थोड़ा देर मेरा डाटा खुल चुका है। तो जैसा कि मैं आप एक चीज़ और देख लीजिए, खाता संख्या से खोजें। जैसे कि मान लीजिए बहुत सारा इसमें रहता है लाभार्थी, तो एक एक करके आप लोग ढूंढिएगा तो समय लगेगा, ठीक है। तो इसके लिए आप लोग सिंपली खाता संख्या अगर चार अंक जो लास्ट चार डिजिट रहता है उसे आप लोग सर्च कीजिएगा, तो जिसका otp डालना है सर्च बॉक्स में वही सबसे पहले आ जाएगा। तो चलिए मैं ये करके दिखा देता हूँ। देखिए ये मेरा आ चुका है, उसके बाद कुछ नहीं है। तो इसमें हम otp डाल के आपको सत्यापित करके दिखा देते हैं। मेरे पास मैंने otp निकाल के रखा था, तो चलिए डाल देते हैं। देखिए मेरा वेरीफाई हो चुका है। आप इसको क्या करेंगे, अपलोड टू सर्वर पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यस दबा देंगे, तो मेरा डाटा सर्वर से अपलोड हो जाएगा। आप लोग भी इसी तरह करके एक बार देखिए, उसके बाद जो जब भी आप लोग करें तो synchronise हमेशा कर करें, जिससे कि आपका डाटा हमेशा फ्रेश रहेगा और जो otp एक्सपायर बार बार दिखा देता है वो नहीं होगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।
ये कैसा लगा?
आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, इस ऐप के बारे में और कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव दें और उस उसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा। धन्यवाद।